हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अनुराग सिंग्स यूटूब चैनल, मेरे यूटूब चैनल पे आप सबका स्वागत है, आज हम बात करने वाले हैं, IIT ISM धानबाद में निकली हुई vacancies के बारे में, चले शुरू करते हैं, तो आप देख सकते हैं, यह है IIT ISM धानबाद की official website इसमें आप recruitment के section में जाएंगे, तो आपको यह notification बिल जाएगी, आप यहां देख सकते हैं, recruitment at IIT ISM, आप इस पे click करेंगे, तो आपके सामने एक new page open हो जाएगा, वहां से आप यह notification डाउनलोग कर सकते हैं, आप यहां देख सकते हैं, advertisement for the post of junior assistant, आप यहां click here पे click करेंगे, तो आपके सामने एक PDF open हो जाएगी, सबसे पहले बात करते हो कौन सी post की vacancies आईए, तो post का नाम है junior assistant, इसमें total number of vacancies 73 है, इसमें 25 vacancies general category candidates के लिए है, 11 SC category candidates के लिए है, 6 ST category candidates के लिए है, 21 OBC non-crimalier candidates के लिए है, और 10 vacancies EWS category candidates के लिए है, इसके बात करते हैं salary की, तो salary होगी आप 21,700 से 69,100, इसके बात करेंगे qualification क्या मांगी है, तो qualification आप यहाँ देख सकते है, qualification इसमें मांगी है, bachelor's degree in any discipline, प्लास आपके पास computer की अच्छी knowledge होनी चाहिए, और typing certificate होना चाहिए, English में 40 word per minute का, या फिर हिंदी में 35 word per minute का, इसके बात करेंगे mode of selection की, तो इसमें सबसे पहले आपका screening test होगा, जो qualifying in nature होगा, इसमें आपका MCQ based paper होगा, 100 marks का, उसके बाद आपका trade test होगा, ये भी qualifying in nature होगा, trade test में आपका typing speed और skill test का exam होगा, computer पे, last में आपका main exam होगा, इसमें दो पार्ट होगे, first होगा return test 80 marks का, और second होगा computer test 20 marks का, main exam आपका total 100 marks का होगा, इसके application fee 500 रुपीज जो आपको online pay करनी है, online pay करने का link यहाँ पर दिया गया होगा, आप यहाँ से pay कर सकते हैं, SC, ST, ex-serviceman, divyaang and female candidates के लिए कोई application fee नहीं है, अब बात करेंगे, last date क्या है apply करनी के, तो last date आप यहाँ देख सकते हैं, last date है 31st अगस्ट 2021, online apply करने का link आप यहाँ द वीडियो के description box में मिल जाएगा, आप वहाँ से भी इसको download करके पढ़ सकते हैं, apply करने से पहले एक बार notification को अच्छे से पढ़ ले और उसके बाद ही apply करें, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like करें, share करें और ऐसी ही latest government job updates के लिए channel को subscribe करें